टाइम डिस्काउंट पे चल रहा है ऑलमोस्ट आठ हजार रुपए का डिस्काउंट। थारा भाई अली आज आपको ऐसी डील बताऊंगा, ऐसी डील बताऊंगा जो कि आपने कभी सोची भी ना होगी। अस्सलाम वालेकुम guys, what's up and welcome back to another super duper best deal video. Guys आज की वीडियो ना बहुत ज्यादा स्पेशल होने वाली है। अगर आपका प्राइस बजट पच्चीस हजार के आसपास है, पच्चीस हजार के प्राइस टैग में आपको एक पिन पैक डिवाइस चाहिए, ऐसी डिवाइस चाहिए यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस टॉप नॉच देखने को मिले, हीलियो जी नाइनटी टी आपको चाहिए, एक बेटर स्टोरेज कॉम्बिनेशन चाहिए, आठ जीबी रैम चाहिए, one twenty eight G B storage चाहिए, साथ में आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए, हाई रिफ्रेश रेट चाहिए, अच्छा कैमरा चाहिए। तो गाइस ये वाली वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे मोबाइल फोन के बारे में बताने वाला हूं जो कि इस टाइम डिस्काउंट पे चल रहा है, ऑलमोस्ट आठ हजार रुपए का डिस्काउंट का इसके ऊपर। यस लिटरली एट थाउजेंड का डिस्काउंट है, लिमिटेड टाइम के लिए है। अब मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि किन किन लोगों ने ये वाली डिवाइस परचेज करनी है, कहां से परचेज करनी है और किन को बाय नहीं करनी, सब कुछ आज की वीडियो में क्लियर हो जाएगा। अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं कोशिश करता हूं कि अपने चैनल पर हर किस्म का कंटेंट अपलोड करूं, नॉलेज के रिलेटेड हो अपलोड करूं, पुराने mobile phones के रिव्यू अपलोड करूं, लेटेस्ट मोबाइल फोन के अपलोड करूं, बेस्ट डील की वीडियो, टॉप बेस्ट वीडियो, सब कुछ आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कीजिएगा। यहां पर मैं जिस डिवाइस की बात कर रहा हूं वो है इन्फिनिक्स की तरफ से infinix zero eight i. या जीरो एट आई की अगर बात कर लिए, पैंतीस हजार इसका ऑफिशियल रिटेल प्राइस टैग है, लेकिन एक्स पार्क पर आपको अभी के लिए सताईस हजार के राउंड ये वाली डिवाइस देखने को मिल जाएगी। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी हाईलाइटिंग पॉइंट आपको बताता हूं, देन नेक्स्ट चल के आपको ये बताता हूं कि किन किन यूजर ने ये डिवाइस परचेज करनी है और किन्होंने ये डिवाइस परचेस नहीं करनी, सब कुछ इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले की बात कर लिए तो 6.9 इंच की डिस्प्ले है, एक आईपीएस एलसीडी है, लेकिन फुल एचडी प्लस है, लेकिन साथ में यहाँ पर 90 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट भी है और ब्राइटनेस के एंड से भी इतना इशू आपको देखने को नहीं मिलने वाला। उस तरह बात कर लिए कैमरा डिपार्टमेंट की तो बैक साइड पर क्वाड कैमरा सेटअप है, मेन सेंसर 48 मेगापिक्सल है, बाकी नंबर गेम है। फ्रंट साइड की बात कर लिए तो 16 मेगापिक्सल का नाइट कैमरा प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, यस ये दोनों पंच होल में है फ्रंट साइड पर। उस तरह बात कर लीजिए जी नाइनटी टी है, एट जी बी रैम है, one twenty eight G B storage है, एक अच्छा स्टोरेज कॉम्बिनेशन भी है और साथ में तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग भी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। लेकिन बैटरी का साइज कंपैरेटिवली छोटा है, फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच यहाँ पर आपको बैटरी साइज देखने को मिलने वाला है। ये तो थी इस डिवाइस की हाईलाइटिंग पॉइंट। अभी बात करते हैं किन किन यूजर को ये डिवाइस परचेज करनी है, किन को परचेज नहीं करनी, अवॉइड करना है इस डिवाइस के एंड से। अगर आप एक गेमर हैं और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के प्राइस टैग में एक ऐसी डिवाइस देख रहे हैं जो कि आपको पिन पैक चाहिए, जिसमें बाकी स्पेक्स भी आपको चाहिए, तो डेफिनेटली गेमर है तो ये डिवाइस आप परचेज कर सकते हैं क्योंकि जी नाइनटी टी है, साथ में एट जी बी रैम कॉम्बिनेशन है और एक परफेक्ट यहाँ पर गेमिंग कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाएगा zero eight i में। उस तरफ अगर आपको परफॉर्मेंस चाहिए पच्चीस सताईस हज़ार के या पच्चीस से तीस हज़ार के प्राइस टैग में पिन पैक कंडीशन में, तो फिर भी एक सॉलिड ऑप्शन है आपके पास, आप डेफिनेटली इस डिवाइस को कंसिडर कर सकते हैं। उस तरफ बात कर लिए अगर आपको कैमरा के लिए चाहिए तो कैमरा के लिए आपका गुजारा हो जाएगा, क्योंकि under thirty thousand pin pack condition में हमारे पास इतने ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है एट अ टाइम, क्योंकि यहाँ पर नोट टेन प्रो की अगर बात करें तो वो भी उसकी प्राइस ज़्यादा हो गई है, तैंतीस हज़ार हो गई है आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट की। तो डेफिनेटली हमारे पास कैमरा के लिए भी अच्छा ऑप्शन है। उस तरफ अगर आप एक ऐसा यूज़र हैं जिसने सिर्फ मीडिया कंज्यूम करना है, व्हाट्सएप चलानी है, यूट्यूब चलानी है या फेसबुक वगैरह चलानी है या कॉलिंग के लिए लेना है, तो फिर आप किसी और ऑप्शन की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको सुपर एमोलेड मिल जाएगा, या आप जा सकते हैं यूज़ की तरफ, क्योंकि यहाँ पर आईपीएस में मीडिया कंज्यूम करने का वो मज़ा नहीं है जो कि एक एमुलेट डिवाइस में है। तो डेफिनेटली अगर आप एक मीडिया कंज्यूमर हैं तो आप किसी और डिवाइस की तरफ सोच सकते हैं। बाकी ये है जी गाइस infinix zero eight i के बारे में मेरे ओपिनियन, किन को बाय करना है किन को नहीं करना। अगर आपको बाय करना है तो डेफिनेटली अभी के लिए आपको एक्स पार्क पर एक्सक्लूसिव देखने को मिल जाएगा डिस्काउंट पर। अभी इसका स्टॉक I don't know कि कितनी देर रहता है, कितना स्टॉक उन्होंने किया है, लेकिन हाँ अभी के लिए ये डिवाइस अवेलेबल है, आप डेफिनेटली जाके परचेज कर सकते हैं। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके मुझे लाजमी बताइएगा। इसके अलावा आप कमेंट करके मुझे ये भी बता सकते हैं कि हमें अपने चैनल पर किस किस किस्म का कंटेंट अपलोड करना चाहिए। लाइक हमने एक रिसेंट सीरीज स्टार्ट की है जहाँ पर मैं आईफोन के सारे प्रीवियस मॉडल को यहाँ पर रिव्यू करूँगा। लास्ट हमने किया आईफोन सेवन प्लस को, मैं उसको फुल यूज़ करूँगा, ए टू जी आपको बताऊंगा कि किस प्राइस टैग में लेना है, किन्होंने नहीं लेना। इस तरह की सीरीज हमने स्टार्ट की है। इस तरह की कौन कौन सी न्यू सीरीज हमें अपने चैनल पर स्टार्ट करनी चाहिए कमेंट करके लाजमी बताया करें, क्योंकि मैं आपके सारे कमेंट पढ़ता हूँ और कोशिश करता हूँ कि उनको रिप्लाई करूँ। कोशिश करता हूँ कि अगर कोई अच्छी सजेशन आप मुझे दे रहे हैं तो डेफिनेटली मैं उनको अडॉप्ट भी करता हूँ। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके लाजमी बताइएगा। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।